उत्तरप्रदेश की कैराना विधान सभा सीट से समाजवादी पार्टी के नाहिद हसन और बीजेपी की म्रिगांग का सिह आमने सामने हैं भले ही दोनों विधान सभा चुनाओं में एक दूसरे के धुर विरोधी हैं लेकिन इन दोनों से जुड़ा रोचक तथी ये है कि उत्तरप्रदेश के कैराना में दोनों बड़े राजनितिक घराने हसन और सिहन कभी एक परिवार का हिस्सा हुआ करती थे ये बात करीब 120 साल पहले की है इनके एक पूरवज ने इसलाम मजहब को अपना लिया जिसके बाद से इस परिवार में हिंदू बना मुसल्मान की लड़ाई शुरू हो गई ये राजनितिक लड़ाई इतने सालों बात भी जारी है जब बीजेपी ने यूपी चुनाव के लिए 107 उमीदवारों के नाम के साथ अपनी पहली सूची जारी की तो उसने कैराना से अपने उमीदवार के रूप में दिवंगत सांसद हुकुम सिह की बेटी म्रिगांका सिह को चुना इसी निर्वाचंग शेत्र से सपाकी सूची में मौजूदा विधायक नाहिध हसन थे एक सदी से भी पहले सिह और हसन एक जुट थे और बाबा कल्सा के नेत्रित्व वाले एक परिवार का हिस्सा हुआ करते थे कैराना के सुहव अंसारी ने बताया कि कुछ साल पहले तक हुकुम सिह को हिंदू समूह का नेता माना जाता था जबकि नाहित के पिता मुनवर हसन मुसलिम विंग का नित्रित्व करते थे साल 1990 के दशक की शुरुवात से कैराना ने इन दोनों परिवार के प्रतिनिधियों को राज्य विधान सभा और लोक सभा में भेचा अब दोनों परिवारों के बीच लंबे समय से चली आ रही राजनितिक प्रतिद्वन्दिता अगली पीढ़ी तक पहुँच गई है समय समय पर क्षेत्र में यह चर्चा जोर पकड़ रही है कि दोनों ही परिवारों में रक्त का संबंध भी रहा है इस संबंध में दोनों ही परिवारों के लोगों से बात की गई लेकिन इसकी कहीं भी पुष्टी नहीं हुई कि दोनों ही परिवारों के बीज कभी रक्त संबंध रहा हो मुनवर हसन के बेटे नाहिद ने साल 2017 के राज्य चुनावों में हुकूम सेही की बेटी मुरिगांका को हराया था फिर मुनवर हसन की विदवा तबस्सुम हसन ने साल 2018 के लोगसभाद चुनावों में मुरिगांका पर जीत हासिल की शनिवार को एक नाटकी मोड आया जिसमें सपा, रालोद गटबंदन के उमिदवार और वर्तमान विधायक नाहिद हसन को पुलिस ने घरफतार कर लिया पुलिस ने नाहिद हसन को कोर्ट में पेश किया इसके बार 14 दिन की नयाएक हिरासद में लेकर जेल भेज दिया बताया जा रहा है कि नाहिद गैंस्टर एक्ट के मुकदमे में फरार थे इसे मामले में शनिवार को ये कारवाई की गई दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि नाहिद हसन ने खुद पुलिस के सामने सरेंडर किया है नाहिद हसन फिलहाल समाजवादी पार्टी से कैराना विधायक है समाजवादी पार्टी और राष्टी लोगदल गटबंधन की पहली लिस्ट में ही नाहिद हसन को कैराना से दोबारा उम्मिद्वार घोशित किया गया है NBT Online की रिपोर